नीता का इकलोथा बेटा कई साल पहले जो अमेरिका पढ़ाई करने गया तो वापस नहीं लोटा एक दिन उन्हें पता चला कि उसने किसी नेहा नाम की लड़की से शादी भी कर ली है शादी के बाद भी वो कभी इंडिया नहीं आया हाँ अपनी बीवी की फोटो उसने मा को भेज़ती थी मा अपने आसपास वालों को अपने बेटे बहु के साथ रहते देख बहुत दुखी होती थी और हमेशा उसे फोन करके कहती थी हलो कल बेटा कितने बरस हो गए तुझे अमेरिका गए अब तो तुने शादी भी कर ली है यहां अपने आसपास के घरों में बेटा बहु देख कर तेरी याद आती है एक बार तो अपनी मा के पास चला आ बेटे चला आता मा पर यहां बहुत काम है छुटी नहीं मिलती एक बार तो कैसे भी आजा बेटे यह तुझे देखने की इच्छा लिए ही इस दुनिया से चली जाओंगी तेरे सिवा और कौन है मेरा मा ऐसा क्यों कहती हो ठीक है मैं बाद में फोन करता हूँ क्या हुआ कल क्या बताओं डालिंग वही मा का फोन कह रही थी कि तुम्हें देखने की इच्छा लिए ही चली जाओंगी आखिर मेरे सिवा उनका है ही कौन एक बात कहूं कल यहां ना तुम्हारी बहुत कमाई है ना मेरी और वहां जब मा का तुम्हारे सिवा कोई नहीं है तो वहां की प्रॉपर्टी का क्या होगा क्यों ना उसे बेच कर यहां बड़ा बंगलो ले ले तुम्ही तो कह रहे थे वहां तुम्हारे बाप दादा की करोडों की प्रॉपर्टी है हाँ पर मा बेचने के लिए नहीं मानेगी क्या ऐसे नहीं मानेगी उन्हें मानना पड़ेगा एक काम करो हम दोनों चलके मा को मनाते हैं और प्रॉपर्टी का सारा पैसा लेकर आते हैं प्लीज कोशिश तो करो ओके तुम कहती हो तो चलते हैं और वो मा को फोन करके अपने आने की बात कहता है, उनके आने की बात सुनकर मा एकदम दिवानों सी हो जाती है, वो अपने आसपडोस वालों को सभी को बताती है और तब तो उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रह जाता है जब बेटा बहू के साथ सच्मुच में आ जाता है, उन दोनों के आते ही माँ दर्वाजे पर ही पानी भरे लोटे से उनकी नजर उतारती हैं। अरे, मैं तो समझी थी अमेरिका में रहकर हमारी बहु, पर बहु तो बड़ी संसकारी है। मा इसे मैंने शादी से पहले ही कह दिया था, मेरी मा को संसकारी बहु पसंद है, वरना मैं शादी नहीं करूँगा, ये मान गई। मा के बाजी में गुजरने के बाद, वो मा से प्रॉपर्टी बेचने की बात करते हैं। सुनते ही जैसा कि उन्होंने सोचा था, मा मना करती है। क्या बात करते हो बेटा, ये हमारा खांदानी घर है, तुम्हारे दादा से ये आ रहा है, इसे कैसे बेचते हैं। अरे लेकिन इंडिया में अपना कुछ तो होना चाहिए। मैं भी इन से यही कह रही थी मा जी पर। मा राजिस्थान में अपना कुछ नहीं है, तो इतने सालों में क्या फर्क पड़ा। वैसे ही इंडिया में भी कुछ नहीं रहेगा, तो क्या फर्क पड़ेगा। अमेरिका में हमारे कई पड़ोसी ऐसे हैं, बरसों से सभी सुखी हैं। हाँ मैं भी यही कहने वाली थी माजी, आप भी हमारे साथ वहीं रहो। आपके पैर चूकर काम पर जाओंगी, रात को आकर आपके पैर दबाओंगी, मेरी जिंदगी कितनी खुश नसीब होगी। अगर ऐसा है, तो ठीक है बेटे, जैसी तुम्हारी मरसी। मा के मानते ही एक पल की भी देरी किये बिना दूसरे ही दिन बेटा बंगलो और बाके सारी प्रॉपर्टी बेच कर, मा का भी टिकट लेकर उन्हें अपने साथ अमेरिका ले जाने की बात करते हुए, उन्हें तयार करते हैं। वो अपने पडोसियों से विदा लेती हैं, सारे पडोसी उन्हें विदा करते हुए, उनकी और उनके बेटे बहु की तारीफ करते हैं। वाह, कितने अच्छे बहु बेटा हैं, मा की जिम्मेदारी समझ रहे हैं। नीता बेहन, अमेरिका जाकर हमें भूल मत जाना। अच्छे बेटा बेटा उन्हें एक जगा बिठाता हुआ कहता है। मा बैठी रह जाती है, धीरे-धीरे शाम हो जाती है पर वो नहीं आते हैं। तो मा बेचैन हो जाती है, तभी कस्टम वाले आकर पूछते हैं। मा जी, दोपहर से देख रहे हैं, आप यहीं बैठी हो, कहां जाना है, या कोई आने वाला है? नहीं, मैं अमेरिका की फ्लाइट में जाने के लिए बैठी हूँ। दोपहर से तो अमेरिका की चार फ्लाइट जा चुकी हैं, आपको कौन सी फ्लाइट से जाना था? वो तो मेरे बेटा बहु जाने, वो मुझे बिठा कर दोपहर से यंदर गए हैं। कुछ कानूनी कारवाई करने, अभी तक नहीं आए। क्या नाम है आपके बेटे का? सुनकर मा अपने बेटे का नाम बताती है, तो वो अपने मुबाइल से फोन करके पूछने के बाद उन्हें कहता है। मा जी, मिस्टर कल्प तो बेवी के साथ दोपहर की पहली फ्लाइट से ही अमेरिका के लिए निकल गया। क्या? ऐसा, ऐसा कैसे हो सकता है? मा जी, लगता है आपको आपके बेटे ने धोखा दिया। सुनकर ऑफिसर उन्हें पुलिस टेशन जाने को कहता है। मा पुलिस टेशन जाती है, जहां पुलिस के बुलाने पर उनकी वही पडोसन उनसे मिलने आती है। परोसन को देखते ही वो और भी बुरी तरह फफ़क पड़ती है। देखो मैं, मैं तुम्हें अमेरिका गूमने के लिए बुलाने वाली थी। कहों मैं खुद नहीं जा पाई। आप खबराये मत, सब ठीक हो जाएगा। खुश ठीक नहीं होगा, वो तुझ चले गए। ठीक हो जाएगा माजी, आपके बेटे बहु को इसकी सजा जरूर मिलेगी। पडोसन उसे अपने घर ले आती है, मा के दिन रोते हुए ही बीटते हैं, पडोसन उसे पल-पल संभालती है, उसके आसू पोचती है, यहाँ कुछी दिन की मेहनत के बाद इंडियन पुलिस उसके बेटा बहु को पकड़ कर इंडिया ले आती है, यहाँ आकर पुलिस चुप चाब अपनी मा की प्रापर्टी वापस कर वरना फॉरन रिपोर्ट भीज दी तो वहां से नौकरी से भी जाएगा और यहां जेल भी जाएगा सुनकर पती-पतनी घबरा जाते हैं दोनों वहीं खड़ी मा के पैरों में गिर पड़ते हैं हमें माफ कर दो मा, हमें माफ कर दो कैसे माफ कर दो बहू, मैं तो तुम्हें संसकारी समझ रहे थी पर जब मेरा बेटा ही संसकारी नहीं है तो वो बहू कैसे संसकारी ला सकता है और पुलिस के कहने पर वो ना सिर्फ मा का बंगलो और सारी प्रॉपर्टी वापस करता है बल्कि उनके नाम पर पुलिस इतना पैसा FD करवाती है कि जिन्दगी भर मा का खर्ट चल सके अभी वो ये सब कारवाई करके निपडते ही हैं कि तभी बेटे को फॉरण से लेटर आता है कि उसे नौकरी से डिस्मस कर दिया गया है सुनकर बेटा रोने लगता है मा मैं कहा जाऊंगा प्लीज मुझे अपने घर में रहने दो पर मा और पडोसन के बुलाने पर पुलिस इंस्पेक्टर आकर बेटे से कहता है अब तुम्हारे किये कि एक ही सजा है कि तुम अपनी मा के बंगलों में उपर के कमरे में अपनी बीवी के साथ किराये पे रहो और हर महीने अपनी मा को किराया दो मन्जूर हो तो बोलो वरना हाँ हाँ मन्जूर है इंस्पेक्टर साहब मन्जूर है हाँ इंस्पेक्टर साहब मैं मा की कसम खा कर कहता हूँ अब मैं कभी भी फोरण जाने का ट्राइ नहीं करूँगा मा के कदमों में ही पढ़ा रहूँगा